जय श्री कृष्णा। Bhakti Mein Shakti चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको संक्रांति पर सास ससुर से जुड़े हुए नेग चार के बारे में बताऊंगी। संक्रांति के दिन बहू ससुर जी को गुड़ की भेली देती है और कहती है, लीजिए पापा गुड़ की भेली, दिखाओ अपनी प्यारी सी हवेली। और ऐसा कहकर बहू ससुर जी को गुड़ की भेली देती है। सोते हुए ससुर को जगाना। संक्रांति के दिन लड़की के पीहर वाले लड़की की ससुराल में सोने के निमित्त पूरा बिस्तर जैसे कि गद्दा, तकिया, रजाई, चादर भेज देते हैं। इस बिस्तर पर ससुर जी सो जाते हैं। इसके बाद बहू अपने ससुर को उनके पलंग के चारों तरफ नारियल बजाकर जगाती है। जब ससुर जी उठकर बैठ जाते हैं तो उनके आगे रुपए तथा लड्डू रख दिए जाते हैं। इसके साथ ही अपनी सास के भी चरण स्पर्श कर उनको भी रुपए देते हैं। इसके बाद ससुर जी भी अपनी बहुओं को रुपए देते हैं। यदि लड़की के मायके से स्त्रियां भी आती हैं तो उन्हें चाहिए कि वे अपने साथ ही रुपए तथा लड्डू लेकर आएं तथा दामाद का तिलक कर उसे भी रुपए दे दें। इस अवसर पर लड़की की सास को भी रुपए दिए जाते हैं। थाल परोसना। बहू एक थाल में रुपए रखकर मिठाइयाँ परोसकर रख देती है। इसके बाद सभी लोग बहू के लिए जितने चाहे उतने रुपए दे सकते हैं। और और भी एक नेग है दूध पिलाना। अपने ससुर जी को चांदी के गिलास में दूध पिलाती हैं तथा उनके सामने एक थाली में मेवा, मिठाई व रुपए भी रखती हैं। दूध पिलाने के बाद वह गिलास भी उन्हीं को दे दिया जाता है। ससुर जी बहू को नेग में रुपए देते हैं। एक और नेग है धोती निचोड़ना। इस दिन अपने ससुर जी की भीगी हुई धोती निचोड़ती हैं। अगर ससुर धोती नहीं पहनते तो जो भी कपड़े पहनते हों उनको निचोड़ती हैं और सूखने को फैला देती हैं। फिर एक थाली में मिठाई व नए कपड़े उन्हें देती हैं। बाद में ससुर बहू को नेग देते हैं। ये थी ससुर जी से जुड़े हुए कुछ नेग। अब सासू जी से जुड़े हुए नेग बताने जा रही हूँ। मेवा मठरी। बहू अपनी सासू जी को एक थाली में फल, मेवा, मठरी देते हुए कहती है, लीजिए माँ जी मठरी, खोलिए अपनी गठरी। इस प्रकार वह अपनी सासू जी को पैर लगकर मठरी देती हैं।
और एक और नेग है रूठी हुई सासू जी को मनाना। संक्रांति के दिन सासू जी गुस्सा होकर अपने कमरे को छोड़कर किसी दूसरे कमरे में बैठ जाती हैं। इस पर बहू रूठी हुई सासू जी को मनाकर उन्हें कपड़े पहनाकर रुपए देती हैं तथा चरण स्पर्श करती हैं और सासू जी से निवेदन करती हैं कि वे अपने कमरे में चलें। इस पर सासू जी अपने कमरे में आकर और प्रसन्न होकर अपनी बहू को आशीष देती हैं। एक और इससे जुड़ा हुआ नेग है सासू जी को सीढ़ी चढ़ाना। मकर संक्रांति के दिन बहू अपनी सासू को सीढ़ी चढ़ाती है। पहली सीढ़ी पर गिन्नी या जो भी श्रद्धा हो वह रखती जाए। इसके बाद प्रत्येक सीढ़ी पर श्रद्धा के अनुसार रुपए रखती जाती है और सासू जी उन रुपयों को उठाती हुई सीढ़ी चढ़ती जाती हैं। इसके बाद अंतिम सीढ़ी पर गिन्नी अथवा जो भी रुपए, जितने भी रुपए पहली सीढ़ी पर रखे थे, उतने ही रख देती है। इसके बाद सासू जी को नीचे उतारें। जितने सासू जी को सीढ़ी चढ़ाते समय रखे थे, उतरते वक्त उसके आधे रुपए सीढ़ियों पर रखते जाएँ। चढ़ते उतरते समय के सारे रुपए सासू जी लेकर अपने पास रख लेती हैं। इस नेक को इस प्रकार से पूरा करने के बाद बहू सासू जी के चरण स्पर्श करती है। ऐसा ही एक और नेग है सासू जी की पीठ मलना। सासू जी की पीठ मलकर उन्हें ब्लाउज तथा साड़ी देती हैं। उनके आगे मेवा, मिठाई तथा रुपए रखकर उनके चरण स्पर्श करती हैं। दोस्तों, आज मैंने आपको संक्रांति से जुड़े हुए सास और ससुर जी के नेग बताए। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।